Hello guys and welcome to my YouTube channel Technical Uttar Pradesh. इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं, आप अपने redmi a3x के फ़ोन में जब भी कॉल रिकॉर्ड करते हैं वो call recording file कहां पे जाती है, तो मैं आपको बताऊंगा दोस्तों। कॉल रिकॉर्डिंग दो जगहों पे जाती है, आप दोनों जगह में से कहीं भी देख सकते हैं। चलिए आपको दोनों तरीके बताएंगे। सबसे पहला तरीका, आप फ़ोन डायलर ओपन करिए जिससे आप कॉल करते हो। इसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं, मैं आपको एग्जाम्पल लाइव प्रूफ दिखा रहा हूँ। अभी मैंने इस नंबर पे कॉल किया, कॉल को हम देख सकते हैं रिकॉर्ड कर रहे हैं। तो चलिए कॉल रिकॉर्ड हो चुकी है, कॉल को कट करते हैं। अब इसके बाद चलिए आपको दिखाते हैं रिकॉर्डिंग कहाँ पे जाती है। ऊपर आपको फाइल मैनेजर नाम से ऐप दिख रहा होगा, आपको इसको ओपन करना है। फाइल मैनेजर को ओपन करेंगे, कुछ ऐसा इंटरफेस आपकी स्क्रीन पे देखने को मिल जाएगा। आप जो राइट साइड नीचे ब्राउज पे क्लिक करेंगे तो सारे फाइल दिखाई देंगे और यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा एम आई यू आई नाम से फोल्डर है, एम आई यू आई, इस पर क्लिक करिए, ओके करिए। और इसके बाद यहाँ पे नीचे साउंड रिकॉर्डर का ऑप्शन है, आप साउंड रिकॉर्डर के ऑप्शन पे क्लिक करिए। साउंड रिकॉर्डर पे जब आप क्लिक करते हो, यहाँ पे कॉल्स रिकॉर्डर है सेकंड ऑप्शन, इस पर क्लिक करेंगे तो जो भी कॉल रिकॉर्डिंग रहेंगी यहाँ पे आपको दिखाई देंगी। आप इसको यहाँ से सुन सकते हैं, डिलीट कर सकते हैं और शेयर भी कर सकते हैं।